हैलो नमस्ते वलकम तो मैथ अडिक्षिन र यो वीडियो मामे डिस्केशन गरने सम् बिकरम संबद्धुई हजार उनासी साल दस महिना आठ गत्ते का दिन नेपाल राष्ट बैंक को प्रशाशन साइक दित्ते को प्री टेस्ट मा स्वोधिये का माथमेटिक्स र कंप्यूटर संग संबंदित प्रश्ण हरु को सलूशन बिगत एक महिना देखी अले कि थी बिजी सेड्यूल बागाउं नाले महिनी कंटिनियसली वीडियो अपलोड गरना पाया ना थेसको लागी स्वारी बनना साहन्शू from now onwards I will try my best to upload videos continuously in my channel so अबसाई धरे सम एक हरो ना पाल देए आम यो वीडियो शुरू गर्साँ so let's get started ओके पहलो कुईशिंचा यो टाइप कुरो एकुधियो Ram and Sam can finish a piece of work in 20 days Ram प्र स्याम ले मी लेर कुने यवडा काम 20 दिन मा समापता गरना सक्षन Ram alone takes 36 days to finish the work Sam 1 ले लाइ 100 काम गरना कदी दिन लाक्ष यो आमले निकलिन के खिक्ष एक अमियो सजीलो प्रस्ण रोएको यो यूनिटेर मैथट को S मात पाला understands Ram plus Sam लाइ 1 काम गरना 2 दिन लाक्ष त्यो दिन विगूस Ram1 लेइ को एक्लास Sam को सोदि रास सो येवला क्वीछिन ल हैत बाई efficient तरिकाले solve गरन नुसक्नू अचे तरısı को पोईलो तरइका है एस तो गढ़न सक्नू अचとう शाए राम र श्याम आइन मोगीली R प्लस S लेके राम र श्याम को एक दिनको कामको दीस उंच वनच तेसे कर राहने राम को एक दिनको कामकोदीस उंच उंच अब तवेले राम प्लस स्याम बड़ा राम लाई माइनस गर दीनु बढ़ाई वेने स्याम को एक दिन को काम आउस त्योंच 1 बाई 20 माईनस 1 बाई 36 20 रद 36 को LCM चाई सईसंग निगालनो वला येसर निगालनो सखनोंच 20 रद 36 रख मालेकनी 4 येसको SCF हुँँचा हाईस कमन फैक्टर 4 ले 5 पोटक रचार ले 9 पोटक चार गुणा पाँच 20 बीस कुणा नो गरनी वनी 118 येसको LCM हुँच 180 LCM बोयो 180 लाई 20 ले डिवाइड गरदा 9 पोटक अनि 180 ले 36 ले डिवाइड गरदा 5 पोटक सो माथे याउस 4 तलपटी याउस 118 चार ले 118 ला काड़दा ठ्याक 25 पोटक येसको मिनिंग बोयो स्याम को एक दिन को काम कती रहेच एक बाई 45 तेस बाई स्याम लाई पूरे काम गरना कती लाग्स येसको उल्टा लाग्स मतला 25 दिन लाग्स आप्षण D is the right answer तीक सा येवडा तरीका येओ हो और को तरीका तबाई एसरी पनिंग गरना सकनोंच तबाई डायरेक्टली पन निकालना सकनोंच ये तरीका वड़ दुई ठेलाए मिलेर लाग्ने दिन बनेको 20 और ये राम एकलेला लाग्ने दिन बनेको 36 आप्षण D is the right answer ये जुन्सुगे तरीका वड़ गरधा पनि होंच ये ओके, क्विशिन नूम्बर टू सा ये ताइप को रएको थियो बाई सेलिंग और साइकल फोर रूपीज 3600 और रूपीज 4400 दिनेस गाट लाज और लाज और प्रोफिट रेस्पेक्टिबली प्रोफिट अमाउंट और इक्वल येदी नाफार और नोक्सान को रकम बराबर हो बने प्रोफिट अबर प्रोफिट परियो रकम माउंट मायन amount of loss is equal to amount of profit नुपर्यो जती नाफा तिती नुक्सान र दुयोडा selling price तबलाई दी एको छो बनी बिची तबाई CP easily निकालना सक्नुँँँच यो दुयोडा को average निकालनी आउसर निकालनी शो 36 से प्लस 24 से डिवाइड बाई दुय गर्दिनियो 36 र चमालिस जोडने वनी बिची असी हुँँच शो माधी 8000 आयो 8000 को आधा गर्दिने वनी 4000 तबाई को cost price हुँँच तबाई एत्तिक बन चेक गरना सक्नुँँच येदि 4000 cost price हो बनी पहिलोको selling price यानीर कथी शा 36 से हेश चार हजार को चीज लाई चाती से मा बेजदा 400 र चार से र चार से र चार से र चार से र कम बराबर सागी से ना चा तेसे लिए प्रशन को cost price कथी हुँच 4000 so option C is the right answer ही तब एक दम इसा चीलो प्रशन question number 3 if the harmonic mean of 60 and N harmonic mean बनना ले हरात्मक मद देख so 60 र N दुएवटा संख्या सन यो दुएवटा संख्या को harmonic mean अड़ताले सो बने N को मान कोदी हुँँच यो आमले निकलने so येदि हामिस संग A र B दुएवटा संख्या हुँँच बने so येदि होरको harmonic mean निकलने सुत्र हुँँच 2 A B divided by A plus B येवाला formula हुँच so अब तपाई के करने हुँच harmonic mean को इस्तान मा और्तालिस राखने हुँच अनि यानिर A को मतलब पहिलो संख्या हुँच पहिलो संख्या को इस्तान मा तपाई 60 राखने हुँच B को मतलब दोस्रो संख्या हुँच तेसको इस्तान मा N राखने तोलपटी कोती हुँच फेरी A plus B मतलब 60 plus N येवाला हुँच so एता साइड मा और्तालिस आयाले हुँच एता साइड मा आमिसंग 120 N हुँच 60 ले दुईला गुणा गरदारी एक से 20 N भोयो अनि तोलपटी 60 plus N योब अब क्रोस मल्टिप्लाइ गरने ये चीज ला एता लोगेर जानूँच so 60 plus N is equal to 120 N by 48 उन्च यो 48 ला आमले भाग मा जार देको क्रोस मल्टिप्लिकेशन अनि 60 plus N सेम टु सेम भो 24 ले कार दिने यो 24 दुनी और तालिस अनि 24 ले पांस पटक सो यो उन्च आमले 5 N by 2 उन्च अब यो N लाइ एता ले आयरा घडाउना मात्र भागीच so 60 बराबर 5 N by 2 minus N so 60 बराबर अब L सेम ली दिनू उन्च यो 2 N by आल्च मा डाइरेक्ट लेगरा आसो यो 2 ले N लाइ मल्टिप्ला होंच 2 N उन्च 5 N बर 2 N गवर्च पसी गवरा सो माथी भागीरोंच 3 N अनि याने रबागीरोंच 2 60 ले 2 लाइ गुणा गरनू एक्जाम में इती स्टेप दिखावनु पर्दाना तबाई डारेक्ट मुन लिखना सापनु जा साथी ले दुईलाय गुणा करता है एक से बीस बोयो एधा पड़ी 3N बोयो 3 ले एक से बीस ले कार देनु सो 40 एसको मतलब N को वैलु काथ यूनु परने रहाईश 40 सो option B is the right answer रहाईद question number 4 what is the value of सो यह निर स्क्वार रूट बित्र मात इपर T A को पावर 6 B को पावर minus 2 C को पावर 4 ले खीकुस स्क्वार रूट बित्र तोला पत्ती चा आमरो 4th root आप 4th root of A को पावर 4 B को पावर minus 4 C को पावर 8 एला आमले simplify गड़नु परियो इसको मान कती होंचा बने रहाईद सो स्क्वार रूट मा केसा आमिसांग A को पावर 6 B को पावर minus 2 C को पावर 4 और तोला पत्ती केसा आमिसांग 4th root of A को पावर 4 B को पावर minus 4 C को पावर 8 एक तमय सजिलो प्रश्ण सा सो तपाई के गड़ना सकनु उन्छ square root उनता direct बाईरा निकालदा बनी होंच K फरक परदन square root को मीनिंग हमेशा power half होंच सो कुनिबनी चीजलाई येदी तपाई square root बन्दा बाईरा निकालना चान होंच एस्तो टाम सरूलाई तेसो बै तपाईले के गड़ने हो तिनियोरको पावर आधा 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 गरेरा निकालनो पड़श सो जस्ताई square root बित्र हुदा सम्म यो A को पावर 6 येदी यो बैरा आउस बने यो A को पावर 3 हुँँच कसरी चोलाई 2 ले भाग गर दिनियो कि यो मने square root बने को पावर half हुँच और square root बित्र साई यो B को पावर minus 2 हो बैरा निकालना दिनियो मने B को पावर minus 1 हुँच 2 को बने आदा गर दिनियो C को पावर 4 को आदा गर दिनियो C को square हुँच अई सिद्ध्यालियो अनि या निरसा अमलिकी गर दिनियो बित्र रहे को हरेक पावर लाई यो 4 ले भाग गर दिनियो 4th root को मतला 1 by 4 हो ठीक्च 4 ले भाग गर दिनियो अनि यो बहरायाल सा 4 ले भाग गर दिनियो बने A को पावर 1 बहायाल सा अनि minus 4 ले भाग दिनियो बने B को पावर minus 1 बहायाल सा रा 8 ले भाग दिनियो बने C को पावर 2 बहायाल सा येसता चीजरु याद राखनो लाई त एक नमें सिंपल सा योथा, अब काट दिनु जो सो सेम सा, B पावर माइनस 1, B पावर माइनस 1 काट्यो, C स्क्वार, C स्क्वार काट्यो, हामें संगा बोसियो, A को क्यूब अपन A, एथी बोसियो, सो तबाई यो A को पावर 1 लाए माथे लोगे रागो, ताउन सक्नून सा, य The difference between the simple interest received from two banks on principal of Rs. 1,50,000 for two years is Rs. 1800. What is the difference between the interest rates of the two banks? 2 bank और वर्ड सावा रू 1,50,000 को 2 बर्ष मा प्राप्त गरेको साधरन ब्यास को फरक, रू 18,06 बनी, 3 को 20 मा ब्यास को 10 को फरक कती होंचा So, यो वाला question लिकी बन्चा बन्दायरी, तबाई लिए टोटल सामा 1,50,000 दू योडा बैंक और मा इन्वेस गरनू भाते हो, तेस वड़ो तबाई लाए दू बर्ष को ब्यास को अंतर, जो साधरन ब्यास को अंतर सा, त्यो 18,06 प्राप्त भोएको सा, तेस वए हमली त्यो दू योडा बैंक और बिसको जो rate of interest हुँँच, जो percentage मा नापीँच, तेसको बिसमा कती अंतर होला, त्यो हमली पत्ताला लोटनी, ठीक सा, एक तमे सजिलो होच, एक सिर्मा सिद्धियाल चा योधा, दू साल को ब्यास को अंतर तबाईलाए दियेको सा, अठार से, दू साल अंतर आयको सो नौ से रुपया, यो तबनेको रुपीज हो, एसला है तबाई परसेंटेज मा चेंज गर देनो, तेने तबाई को आंसर हुँच, है, सो कसरी गरने परसेंटेज मा चेंज, माठी लेखनुँच, एकजाम मा के गलती उनसक्सा बंदा है, इस्टुएंट अरो टोटल डेढ लाग ने यो, एक लाग पचासा जार, अनि मॉल्टिप्लाइ गर देनोंच, सोयले, यह क्यो हुँचा, आम्रो, डिफ्रेंस इन रेट हुचा, इता, डिफ्रेंस इन रेट, यह आम्रो, एंसर हो, सो अबा, कैंसल गरने, 0-0 काटनू, पहला, अनि फेरी यो 0.60 हुँचा, सो 0.60 परसेंट इस हाम्रो, रेक्वार रेक्वार एंसर हो, सो अप्चिन ए इस द राइट अन्सर हैता, Q6, एकदमेश सिंपल, which one of the following is the smallest fraction, निम्न भिन्न हरुमा, सब यह बंदा, सानो भिन्न कोनोंच, यह आमले निकालिने, सब यह बंदा, सानो, अब मेले, यह बंदा, आर्डी को वीडियोस मा, एसता, थोप्रई, क्वेशिन और तबालाई सिगाया गोशुग, कोई कोई कसरी हामे smallest, largest fraction निकाल सो मुनेर, ठीक सा, सो पहले तबाई यह बंदा लिनूस है न, A रबी, सत्र बाई 21, अने यह बंदा बाई 15, एसरी लिनूस, अब तबाई क्रोस माके गरनूँँच, मुल्टिप्लाई गरनूँच, सो सत्र ले 15 लाई गुणा गरने, कोथी उन्च, सत्र ग गुणा दुई गरने यह बंदे 30 उन्च, दुई से पच्छी सर तीस बंदे को, दुई से पस्पन्दा उन्च, कोशरी आयो, सत्र ले एता पट्टी गुणा गर रहा, है, यह लेट साइड को एंसर, अब राइट साइड को एंसर निकाल सो, आमी 81 इंटु बार, माननूस य जाय स्यानो स, 22 न स्यानो उन्च, 22 न स्यानो उन्च, 22 न स्यानो उन्च को मतलब यो वाला फ्रेक्शन स्यानो रहा, हमले स्यानो वाला ला सेलेक्शन गरने हो, सो एर बी मा यो बी चाय स्यानो निसके हो, 12 बाई 15, सो तबाई 12 बाई 15 लाई, एक सिन दिमाग मा राखी राख गरनी, सो लेप्ट साइड मा आउस 11 गुणा छे 66, राइट साइड मा 14 गुणा पास 70 बने राउस 66 स्यानो, मतलब यह वाला फ्रेक्शन स्यानो उनस 11 बाई 14, सो सीर डी मा 11 बाई 14 स्यानो, अब आमी दुईटेई बड़ा आयको स्यानो स्यानो लाइक कमपारेजन गरचों, सो अब आउस दुईटेई बाई 14 गुणा चाओध योदा इगदम सजिलो सा 11 बाई 14 बाई 14 गुणा एगार गरदिन्यों बने एक से पोईसर्टेई उनस इता साइड वाला, सो यही साइड वाला फ्रेक्शन मतलब राइट साइड वाला फ्रेक्शन तपाईको एंसर उनस सब से छोड़ फ्रेक्शन रहे सा 11 बाई 14, ओप्शन C इस द राइट एंसर हैता Q7, एक दम ही सिंपल हेडने बितिके एसको एंसर था पाई अलसो, यह दो केस ने एक सेगेंड भन लाग दना, what is the LCM? लौसन निकालने अमली X प्लस Y रहा, X स्क्वाइर मैनस Y स्क्वाइर गो, X प्लस Y यहवडा यो टॉम दिएको सा आमलाई, औरको X स्क्वाइर मैनस Y स्क LJ प्राको यहवडा पॉप्लर फॉर्मला यूज गरेर, A स्क्वाइर मैनस B स्क्वाइर को सुत्र, A प्लस B, A मैनस B बनेर, ठीक सा, आप तब हैले S को, रहे S को LCM बननू सा, LCM बनना को लागी सबसे पहला, तब हैले यह दुटामा साजा संख्या कूनो, साजा बनेको X प का निर सायो, option B, सो यह इसको रहे अंसर हों साहितर, अब पालो आयो, computer संग related प्रशन हर को, एत्ती सजिलो question, RAM, which is a type of memory used in computer, is a short form for, RAM, जो की computer मा लागने एक प्रकार को memory हो, यो साय कसको short form हो, कसको acronym हो, बनेर बंदा हों सा तब हैले, सो यो साय random access memory को short form हो, RAM अई, सो option C is the right answer, question number 9, to ensure that data is not modified in unintended or unauthorized way, is to maintain the dash of the information, कुने पनी data लाई, गलत मन साय, या unauthorized तरिका बड़ा, चेंज गरना न दिनू लाई, के बनींसा, बनेर सोधे को यो प्रशन हले, तेसला बनींसा, integrity of information, information को integrity maintain गरनू बनेर बंसंते लाई, सो option C is the right answer, ओके, यो वीडियो को last question, question number 10, in word, word बनना ले, ms word, which of the following tools is used to apply same format, या formatting, to different character, paragraph, so allगलग character, या allगलग paragraph लाई, same formatting, एक च्रडी तबाईले कुने ठाव मा formatting गरनू वा, यदि तबाई तयो पुरे formatting लाई, copy गरर कुने और को character या paragraph मा apply गरना सानू उनसा, आपके, यो वीडियो मा यतिने, मा आसा गरसु तबाईले एकजाम मा maximum question सरू, एकदमा इसाई तरिगाले solve गरनू भागो सा, अब सेकेंड पेपर को लागी, important question सरू, मा आपनू channel मा अपलोड गर्दे गरने सु, तबाई तेस्लाइक गर्दे गरनू वाला, so thank you for watching the video, see you soon in the next one.